जब हुआद हैं यो भी यू कांडो हुआ, य형 ममनर्ख नहीं ही दिहां जिम्मेवारी ले नहीं trading के ने को भी में अगर परशासन इसम में पूलिश घ ay सोशल मीडिया उते पाई पोस्ट उन लेके दो तिरा अमों समड़े हो गई याने दास्तिये की विदेश दे विच बैठे एक शक्स ने दुकान दार दे उते फाइरिंग करवा देती है दास्तिये की दुकान दे उते ताबड तोड ते न बदमाश्या दे वलो गोडिया चलाई आ गयाने ते इना गोडिया चलाउन दी जिम्मेवारी विदेश दे विच बैठे एक करण मोडी नामक शक्स दे वलो लई गई गई है दुकानदार इस दे विच वाल वाल बाच गया है पर इस कटना करम तो बाद जिस बदमाश दे वलो इना गुंडियानू पे जया गया सी उस दे वलो लाइब होके जिम्मेवारी लेए जिस दे विच उसने क्या है के दुकानदार दे नाल उस दी पुराणी रंजिश्च ली आ रही है ते पहला इस दुकानदार ने उस दे मापयानू कर जाके ड्राया तमका है जिस दे कारण उस दे वलो पुर्स नों भी शिकायत दिती गी पर पुर्स दे वलो भी जदो कोई कारवाई ना किती गई ता अक के उसनों एक अदम चुकना पया ता दास ये कि बदमाश दे वलो एहे वोइस मैसेज जो है और रिकोर्ड करके पिजया गया जिस दे वीच साफ और पुर्स परशायशन दे उते इलजाम ला रहे है ते नाल ही उसने खुण भी पुर्स परशायशन नों चेताव नहीं दिखती है कि जेकर इस दुकानदार दे उते कारवाई ना कित गई ता ओहो चोवी कंटे दे अंदर कुछ अजेहा करेगा जिस दे नाल सारे अनूं हत्ता पैरादी पैजावेगी ता दास्तिया कि सोशल मीडिया दे उते पाई पोस्ट नूं लेके इस सारा विवाद हुया है दुकानदार दे वलो उस करन मोडी नामक शक्स दे उते इल अलजाम लगाए गए ने इस आदमी ने यहां तक की लड़कियों को टंग कर रहा है इस ता भी इसकी इंफरमेशन मेरे पास आप आप यह बताओ आप नजदी के गाओं के हो और उंगत गाओं का यह लड़का जो अपने यहां पर अपने परिवार के पालन पोशिशन के लिए जो लोग एंफेक्श उनकी वीडियो बनाई आप सीसी टीवी पूटे चेक करो इसने खुद वीडियो बना रखिये मेरे बाप की मैंने इसके फैमिली को टारगेट नहीं किया इसके बाप को टारगेट नहीं किया इसकी वाइफ को टारगेट नहीं किया इस आदमी का क्या मतलब है मेरे परिवार को पुलीस बखायत दी सकती ती इसकी पी करनाल के पास मैंने पूल की हो जाके च्च गोलियां चलाई गई हैं किसे गोली चलाई उनके खिलाफ माबला तर जोगा उनकी भी जिंद्ध की खराब होगी वह तो पता लाग जेगा जिकी ना चलाई है मैं ना चलूआ है कोई दिक्ट नहीं तो मलब आप जिम्मेवारी ले रहे हैं इस गोली कांड की आंजमा सरयां प पुलिस मेरी अलप नहीं कर दिया ना इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करका दोवीश गंटे के खिलाफ अंदर अंदर इन गिरफतार नहीं कर दिया तो जो मैं आज तक वीडियो पाई है न अपने ग्राकों को समान देन लंग रहा था तो मेरी साइड से मेरी गाउं के तरफ से एक मोटसाइकल है जिस पर तीन लोग सवार थे और काला कपड़ा कपड़े से मूँ डखे होए थे और सप्लेंडर मोटसाइकल होए थे उन्होंने अच्छाय राउंड फायर किया है जिसमें से चार फोके पुलिस वालों को ब्रामद करवा भी दिया है तो जनाब आपने मेरा गाउं मेरे साथ खड़ो के अपनी तरफ से कोई कारवाई करेंगा गलत है लेकिन उनको उसने करनवोडी ने लाइव ने भी बताया कि कोई आप भी उनके घर जाकर उनके माबाब को दंका कर आए थे कुछ ऐसी का बच्छा गलती करता है क्या उसके माबाब को नहीं ब कि इसली बार कुछ अपने अपने गर पह गैया था क्यों चूब चूब क्या चूब के ड़वालों से मीला था जब इतनी बात प्यूंसायज थी तो नहीं जाना प्त्रफहन कर साथ फाने में बेटाध पशने को का यह इंद रिखाए दिखे आप पन्चायद मेंदें भी थ अगर उनको आमने सामने करने तो मेरे आमने सामने आगे बात कर लेते या मेरे से बहस कोई निकाले तो सिधा मेरे से मेरे गरवाले से बात करते किसी भी मैटर को लेके ये कौन सा तरीका कि मेरे को पूरे गाओं में बदनाम करने का ऐसे तो मैं बदनाम नहीं हो जाओंगा तो उस दिन भी मैंने अना हलके में छोड़ दी थी तो आफायर दी थी मैंने लेकिन पुलिस परसाशन की तरब से कोई कारवाई नहीं हुई लेकिन मेरे को अप उमीद है कि पुलिस परसाशन अपने तरब से कारवाई है हामले ऐसा है जी न्मंबर के अंदर विल्ड कप हुआ था विल्ड कप में जो बारत की हार हुई थी तो उसमें पंकज सनोप रामफल ने जो वर्चप से इस्टेटस लगाया था वो लगाया था कि भारत के 33 क्रोड़ी देवता कहां चले गए जो बारत को मैच भी नहीं जिता पाए ऐसे पाख पूजा से उसको क्या मतलब इस से बारत के मैच का क्या लेना देना इस सिरफ हमने इतनी बात है ना पूरे गाओं को समाज को लेकर उसके गर पे गए थे इंस्टाग्राम पो को पोस्ट डाले को लेकर ही विवाद शुरू हा था हाँ हाँ तो हमने हमारा बकाइद इसमें बड़ाना चाहता है और ना ही मेरा इस चीज़ा क्या मामला है को इसकी फोटो भी शेया है हर बंदे की अपनी परतिक्रिया होती है कोई पोल्टिक्स के ओपर किसी के लिए बोलता है कोई किसी के अब कंगना रानोत है तो इसका मतलब मैं उसका गुलाम थोड़ी हूं कि मैं किसी के खिलाब भी बोल सकता हूं आजाद व्यक्ति हूं आजाद भारत में रहता हूं तो मैं बोल भी सकता हूं इस चीज़ को लेकर मेरे उपर गंबी रारूप ले लेकिन वह एक भी सबूत है ना दिखानी पाया पूरी दुनिया को अब वह हर जगा बंदनाम हो रहा मैं कब तक साथ बैठ हूँ अगर पुलिस पर सचन्ण अपनी कारवा है देश बखत कहां से हो गया जो अपने देश के उपर एलिगेशन लगा के और मेरे गुबारत देश के अंदर खतरा है तो आपको लगी तो नहीं गोली कितनी गोलियां चलाई यहां पर यहां पर फाइर किये गया है कुप परानी रंजीस बता रहे हैं यह अपनी तो मारे को सुतना मिलते ही हम मोके पहुंचे आपते ही अपसरों को अपसरों को आपने बताया रहे हैं वो मोके पहुंच चुके हैं